नमस्कार दोस्तों, आज से हम लोग STATIK GK पढ़ेंगे जो एसएससी, RAILWAY और स्टेट एग्जाम में लगभग एक से दो नंबर का पूछ लिया जाता है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान 1936 में बनाया गया, जिसका नाम हेली national park था, जिसका नाम 1973 में चेंज करके जिम कॉर्बेट national park कर दिया गया है, जो उत्तराखंड में है। 1970 तक भारत में केवल पाँच राष्ट्रीय उद्यान थे, वर्तमान में इनकी संख्या 104 है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग इसमें राज्य वाइज देखेंगे कि किस राज्य में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं और वन्यजीव अभ्यारण्य। सबसे पहले आंध्र प्रदेश की बात की जाएगी, जिसमें राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान आता है। नंबर दो पे पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान आता है। नंबर तीन पे श्री वेंकटेश्वर राष्ट्रीय उद्यान आता है। नंबर चार पे नागा अर्जुन सागर श्री सैलम राष्ट्रीय उद्यान है, ये भी कहाँ पे है दोस्तों? आंध्र प्रदेश में है। उसके बाद नंबर पाँच पे पुलिकट झील अभ्यारण्य आता है, आंध्र प्रदेश में है। तो आंध्र प्रदेश में टोटल पाँच हैं। चलिए दूसरे राज्य की बात करते हैं, अरुणाचल प्रदेश की बात कर लेते हैं। अरुणाचल प्रदेश में टोटल दो हैं। पहला है नामदफा राष्ट्रीय उद्यान, दूसरा है दिबांग वन्यजीव अभ्यारण्य। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आसाम की बात करते हैं। आसाम में है दोस्तों फाइव टोटल। पहला है मानस राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद नंबर दो पे है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। दोस्तों ये इम्पोर्टेंट है, ये एक सींग वाले गैंडों के लिए प्रसिद्ध है, एक सींग वाले गैंडों के लिए। तीसरे नंबर पे है नामेरी राष्ट्रीय उद्यान, ये भी आसाम में है। नंबर चार पे राजीव गांधी औरंग राष्ट्रीय उद्यान। नंबर पाँच पे है डिब्रूगढ़ साई खो, खोवा राष्ट्रीय उद्यान, ये आसाम में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बिहार की बात की जाए, नंबर एक पे है वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान, नंबर दो पे है गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य, नंबर तीन पे है राजगीर वन्यजीव अभ्यारण्य। उसके बाद चलिए दूसरे राज्य की बात करते हैं, छत्तीसगढ़ की। यहाँ पे पहला है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, नंबर दे नंबर दो पे है गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान, नंबर तीन पे है कांगेरी राष्ट्रीय उद्यान। नंबर नंबर चार की अगर हम बात करें तो इसमें तामोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य है, ये भी छत्तीसगढ़ में है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, बारन वापारा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? ये छत्तीसगढ़ में है। उसके बाद सेमरसोत वन्यजीव अभ्यारण्य छत्तीसगढ़ में है। भारेम देव वन्यजीव अभ्यारण्य छत्तीसगढ़ में है। उसके बाद अचानक कमार वन्यजीव अभ्यारण्य भी छत्तीसगढ़ में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद गोवा की बात करते हैं। यहाँ पे मोल्लेम राष्ट्रीय उद्यान है पहला, नंबर दो पे भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य है, नंबर तीन पे बोंडला वन्यजीव अभ्यारण्य है। नेत्रावली वन्यजीव अभ्यारण्य गोवा में है। उसके बाद कोटिगाओ वन्यजीव अभ्यारण्य गोवा में है। उसके बाद महादेई वन्यजीव अभ्यारण्य भी गोवा में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद लघुरण जंगली गधा अभ्यारण्य ये गुजरात में है। उसके बाद गिर, ये शेरों के लिए प्रसिद्ध है, यहाँ गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में है। मैरीन राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में है। उसके बाद ब्लैक बक राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में है। उसके बाद नंबर आता है बसंदा राष्ट्रीय उद्यान, ये भी गुजरात में है। उसके बाद नारायण सरोवर वन्यजीव अभ्यारण्य भी गुजरात में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है, अगर पेपर में पूछे तो हरियाणा में है। कलेसर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा में है। बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं सुल्तानपुर देख के उत्तर प्रदेश लगा देते हैं ऑप्शन में अगर रहता है, क्योंकि उत्तर प्रदेश का एक जिला है सुल्तानपुर, बट सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा में आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हिमाचल प्रदेश का पिन वैली राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में है। ग्रेट हिमालय राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में है। रोहल्ला राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में है। खीरगंगा राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में है। इंद्रकिला राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में है। सेनु तुआन नाला वन्यजीव अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश में है। सिम्बलवारा वन्यजीव अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश में है। लिम्पा असरंग वन्यजीव अभ्यारण्य ये भी हिमाचल प्रदेश में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में है। सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में है। किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान ये भी दोस्तों जम्मू कश्मीर में है। हेमिस हाई राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में है। चांगथांग वन्यजीव अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर में है। काराकोरम वन्यजीव अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर में है। हिरपोरा वन्यजीव अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर में है। लचीपोरा वन्यजीव अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर में है। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उसके बाद लावालौंग वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है दोस्तों? झारखंड में है। हजारीबाग वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? झारखंड में है। बेतला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? झारखंड में है। चलिए ये था STATIK GK का पार्ट वन। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों में भी शेयर कीजिए। Thank you.